नमस्कार, आपका स्वागत है ARCHANA HIDDEN RECIPE में। तो चलिए शुरू करते हैं। इस सीक्रेट तरीके से बनाएँ 15 से 20 मिनट में रबड़ीदार खीर। चलिए शुरू करते हैं। पहले एक कढ़ाई ले लें। मैं स्टील का कढ़ाई ली हूँ और चौले मुँह वाली, जिसमें बनाने में आसान हो। आधा चमचा घी। अगर ये वीडियो अच्छी लगती है, थोड़ा सा भी कनेक्ट कर पाते हैं, ARCHANA HIDDEN RECIPE को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। सबसे पहले मैं बादाम को भूंज लेती हूँ। सारे ड्राई फ्रूट को इसी तरह भून के निकाल लें और उसके बाद मैं डालूँगी ताकि टेस्ट थोड़ा बढ़ के आए। इसी के साथ थोड़ा सा मैं अखरोट को भी डाली हूँ। गुड़ के खीर में इसका टेस्ट बहुत अच्छा जाता है। ये घर पे आजमाया हुआ बहुत सरल और आसान तरीका है और आप बहुत अच्छे से गाढ़ी खीर 15 से 20 मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। इसी में मैं किशमिश डाल दी हूँ। किशमिश डालते समय कढ़ाई को मैं बंद कर दी हूँ ताकि किशमिश हल्का ही मैं भूनूंगी। इसको फूलने से पहले ही निकाल लें। ठंड के दिनों में मीठे की क्रेविंग होती है तो बहुत आसान तरीके से आप बना सकते हैं। इसी के साथ 2 चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है, इसको आप स्किप ना करें। यही आपकी खीर को गाढ़ी बना देगी। अगर ये आपके पास नहीं है तो काजू पीस के ले लें, बादाम पीस के ले लें, वो भी खीर को गाढ़ी बना देगी। इसी मैं दूध डाल दे रही हूँ। ये पैकेट का दूध नहीं है, ये गाय की दूध है, उबाली हुई दूध है। मैं 1 लीटर से कम दूध ली हूँ। देखिए ये चावल का यूज करूँ, ये बासमती चावल है जो छठ पूजा में बनता है वही चावल। इसमें बहुत खूब महक बहुत ही अच्छी होती है। अगर आपके पास है तो ये चावल का यूज कीजिए, नहीं तो आप किसी भी चावल से बना सकते हैं। खीर की चावल अलग होती है। मैं धो के ले ली हूँ, इसको मैं फुलाई नहीं हूँ, सिर्फ धोई हूँ और ले ली हूँ।
दूध में उबाला जाता है, उसमें चावल को मैं छोड़ दूँगी। इसी के साथ कुछ केसर के धागे डाल दी हूँ ताकि कलर अच्छा आए खीर में, थोड़ा टेस्ट भी इन्हेंस हो। पहले ही डाल दे, अगर केसर के धागे हैं तो पहले ही डाल दे ताकि धीरे धीरे ये रंग अपना छोड़े। ये परफेक्ट इंस्टेंट kheer recipe है। और इसी के साथ चावल को मैं छोड़ दी। इसी चमचा से मैं दो चमचा चावल ली हूँ, बहुत ज़्यादा चावल भी नहीं ली हूँ। ये सात से आठ लोगों के लिए सफिशिएंट है। इस चावल से खीर बहुत गाढ़ी बनती है, अपना स्टार्च रिलीज करता है, इससे खीर बहुत ही जल्द और गाढ़ी बनती है। बस एक उबाल आने भर देर है, ये तुरंत पक जाती है। ये परफेक्ट टाइमिंग है पंद्रह से बीस मिनट, इससे ज़्यादा नहीं। मैं विदाउट स्किप किए हुए दिखा रही हूँ, कहीं कहीं काट रही हूँ। देखिए उबाल आ गया है। मेरी वीडियो से ज़रा सा भी कनेक्ट करते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और लाइक ऑल बेल आइकन पे क्लिक करें, ऑल पे क्लिक करें। लाइक करना ना भूलें। उबाल आ गया है। उबाल आते ही आपको पता चल रहा होगा कि कितनी गाढ़ी लग रही है, जबकि दूध में पहला ही उबाल आया है। आपको देखने से ही पता लग रहा है। चावल के दाने अब खोलने लगे, कलर भी आ गया है। देखिए केसर का कलर बहुत सुंदर आया है। मैं खीर को चेक करके देख लेती हूँ। अभी बचा हुआ एक कण अभी बचा हुआ है। अभी 80 परसेंट कुक हो चुका है, 20 परसेंट बचा हुआ है चावल। देखने से पता चल रहा है कितना गाढ़ी है। खीर को हमेशा स्टर करते रहे ताकि नीचे लगे नहीं। अगर एक बार खीर लग जाएगी तो पूरा दूध का फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। इसी के साथ मैं तीन इलायची कूट के डाल दी हूँ। छिलका सहित ही मैं डाली हूँ, छिलका मैं बाद में रिमूव कर दूँगी। आप चाहें तो सिर्फ बीजा ही डालें, मैं छिलका बाद में निकाल देती हूँ।
अब खीर नाइन्टी परसेंट पक जाए, उसी समय आप इलायची डालें। ये अच्छे से पक गई है, गर्म है इसलिए मैं चमचा से दे रही, अच्छे से पक गया है ये खीर। ये बहुत जल्द बन के तैयार होती है, बहुत जल्द। आप देख पा रहे हैं कितना गाढ़ा और कितना सुंदर। अभी मैं एक दो मिनट और पकाऊंगी धीरे धीरे। और इसी के साथ ये गुड़ है, ये गुड़ मैं ऐसे ही डाल दूँगी। ये खजूर का गुड़ है, इससे घबराने की कोई बात नहीं, इससे खीर फटता नहीं है। मैं गैस को बंद नहीं की हूँ, मैं इसी तरह से डाल के बना रही हूँ। ये पूरे गारंटी से के साथ मैं कह सकती हूँ कि ये खीर फटेगी नहीं, ये खजूर गुड़ से खीर नहीं फटती है। अगर आप ये गुड़ डालेंगे तो उससे खीर फटने का चांस है, खजूर गुड़ से नहीं। मैं खजूर गुड़ डाल के बनाई हूँ। इसी के साथ कच्चा नारियल भी डाल दी हूँ, इसमें टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास है तो डालें, नहीं है तो आप छोड़ दें। और बादाम जो भूजी हूँ, काट ली हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में। आपके पास जितना ड्राई फ्रूट्स है आप डाल सकते हैं दिल खोल के। ये जहाँ गुड़ मेल्ट करेगी और गाढ़ी और गाढ़ी होती चली जाएगी। सिर्फ दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट में डाली हूँ, उसी से खीर इतना थिक और गाढ़ी बन गई है। और गुड़ से तो खीर गाढ़ी हो ही जाती है। और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है ठंड के दिनों में, खासकर gur ki kheer खाई जाती है। आप भी एक बार बनाएं अपने घर पे और अपना ओपिनियन शेयर करें, कैसा बना है कैसा नहीं। मैं आपके सामने एक एक विधि दिखा रही हूँ। ये घर पे आजमाया हुआ बहुत ही सरल तरीका है, जिससे आप फॉलो करके बिना बिगड़े हुए खीर बना सकते हैं। फटे बिगड़े कोई बिगनर्स भी बना सकता है। एक से दो उबाल आता है, गुड़ जो भी बड़े साइज के हैं वो भी मेल्ट हो जाएंगे।
देखिए, आपके सामने ही मैं चला रही हूँ और खीर में उबाल आ रहा है। अगर फटना रहता तो ये फट जाता। ये हिडन सीक्रेट मैं आपको बता रही हूँ। इसी के साथ मैं खीर को बंद कर दी हूँ और ठाकुर जी के लिए निकाल रही हूँ, चूँकि आज बृहस्पतिवार है तो उनका भोग भी चला जाएगा और हम लोग भी खा लेंगे। थोड़े से मैं ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देती हूँ। देखने से यह ठंडा होने के बाद ये और ठीक होगी। इसी के साथ तुलसी पत्र, ठाकुर जी का प्रिय तुलसी पत्र, इसके साथ मैं भोग लगा दूँगी। देखने से कितना सुंदर लग रहा है। थर्सडे को गुड़ का खीर बना है और मैं आपको सर्विस करके दिखा रही हूँ प्लेट में। आधे घंटे के बाद ये बहुत थिक हो जाएगी, अच्छे से गाढ़ी। और इसके के साथ मैं थोड़ा सा डेकोर कर देती हूँ ड्राई फ्रूट से। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, अर्चना हिडन रेसिपी को सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। देखिए मेरे व्यूअर्स को बहुत खिल दिखा रही हूँ कितना सुंदर रबड़ीदार खीर बन के तैयार हुआ है। ये सीक्रेट तरीका आप ज़रूर आजमाएं, अपनाएं। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Thank you.